चार दोस्त हैं, आपस में बात करते हैं। पहला कहता है कि उसे ऑफिस में कोई परेशान कर रहा है। दूसरा कहता है कि हमें मिलके उसे सबक सिखाना चाहिए। तीसरा कहता है कि क्यों ना उसके हाथ पैर तोड़ दिए जाएं या उसे जान से मार दिया जाए। और चौथा कहता है कुछ भी करो, हथियार मुहैया मैं कराऊंगा। पहला दोस्त वो क्राइम करता है। पहला दोस्त तो दोषी है ही, तो बाकी क्या दोस्त भी उसके लिए दोषी हैं? आइए जानते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है ललित और आप देखना शुरू कर चुके हैं Legal Clinic. तो आज हम जानेंगे कि Abetment कितने तरह की होती है, एक Abettor कौन होता है और Abetment की क्या-क्या पनिशमेंट्स दी जा सकती हैं। आम बोलचाल की भाषा में अगर बात करें तो Abetment का मतलब होता है उकसाना। दो तरह के लोग होते हैं, एक जो आपको पॉजिटिव प्रेरणा देते हैं और दूसरे वो जो आपको दुष्प्रेरित करते हैं। जी हाँ, दुष्प्रेरित मतलब आपको गलत काम के लिए उकसाते हैं या गलत काम करने के लिए सहायता मुहैया कराते हैं या गलत काम करने के लिए प्रेरणा देते हैं। भारतीय दंड संहिता में इस दुष्प्रेरणा को अपराध माना गया है। तो आइए जानते हैं क्या कहता है IPC 107 Abetment के बारे में। अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो IPC 107 कहता है a person is said to be abet the doing of doing of the thing if instigate any person to do the thing. एक व्यक्ति किसी को दुष्प्रेरित करते हुए तब माना जाएगा यदि वो किसी को गलत काम के लिए उकसाता है। B, engages with one or more person in any conspiracy for doing that thing if an act or illegal omission takes place in pursuance of that conspiracy. दो या दो लोगों के साथ मिलकर वो ऐसा कोई षड्यंत्र रचता है जिससे कोई इलीगल काम कर सके और उस षड्यंत्र की वजह से वो काम किया जाता है। C, intentionally aids by any act or illegal omission of doing that thing. जानबूझकर उस गलत काम को करने के लिए सहायता मुहैया कराता है। अब बात करते हैं Abetment कितने तरह से हो सकती है। तीन तरह से Abetment की जा सकती है। Abetment बाय इंस्टिगेशन, उकसाने द्वारा दुष्प्रेरित किया जाना। Abetment बाय कंस्पिरेसी, षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरित किया जाना, या Abetment बाय एडिंग, सहायता द्वारा दुष्प्रेरित किया जाना। आइए इनको डिटेल में समझते हैं। Abetment बाय इंस्टिगेशन, उकसाने द्वारा दुष्प्रेरित कैसे किया जा सकता है? यदि कोई व्यक्ति किसी को उकसाता है या एनकरेज करता है किसी गलत काम को, चाहे वो डायरेक्टली करे या इनडायरेक्टली उकसाए, तो उसको इंस्टिगेशन माना गया है। The person should have been instigated by the abettor, और उस इंस्टिगेशन की कोशिश के द्वारा वो व्यक्ति उकसित हो जाता है।
यानी वो गलत काम करने के लिए रेडी हो जाता है। मियर इंटेंशन और preparation to instigate is neither instigation nor abetment. यदि मैं अपने मन में ही वो बात रखता हूं कि मैं किसी को उकसाऊंगा तो उसको इंस्टिगेशन, उकसाना और Abetment और दुष्प्रेरणा नहीं माना गया है। दूसरा है Abetment बाय कंस्पिरेसी, यानी षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरणा। ये कहता है कि दो और दो से ज्यादा लोग जब एक ही गलत काम को करने के लिए तैयार हो जाते हैं तो उसको Abetment बाय कंस्पिरेसी माना जाएगा। And this act applies only when some act takes place following the conspiracy. और ये तभी मान्य होगा जब षड्यंत्र रचने के बाद जो षड्यंत्र रचा गया है उस पर काम भी किया जाए। तीसरा है Abetment बाय एडिंग, यानी सहायता द्वारा दुष्प्रेरण। ये कहता है कि aid must be given intentionally, जो सहायता दी जानी चाहिए वो जानबूझकर दी जानी चाहिए। दूसरा, aid must be positive act और एन इलीगल ओमिशन, वो एक पॉजिटिव एक्ट होना चाहिए ताकि वो गलत काम कराया जा सके। तीसरा, aid must be given before the act और at the time of act, वो जो सहायता प्रदान करी जानी चाहिए वो या तो उस कार्य के पहले प्रदान की जानी चाहिए या उस कार्य करने के दौरान प्रदान की जानी चाहिए। Aid must be for the purpose of facilitating the act, और जो सहायता प्रदान की गई है वो उस कार्य को पूर्ण करने के लिए ही प्रदान की जानी चाहिए, किसी और तरह की दी गई सहायता Abetment ऑफ एडिंग में नहीं आएगी। If the aid was done accidentally और by mistake there is no abetment. अगर कोई भी सहायता एक्सीडेंटली दी जाती है, गलती से दी जाती है या बस दी जाती है, उसकी कोई इंटेंशन नहीं है, मेंसेरा नहीं है या कोई गिल्टी माइंड नहीं है, तो उसको Abetment बाय एडिंग की श्रेणी में नहीं रखा जाएगा। आगे बढ़ते हैं। Abettor क्या होता है? Who is abettor? दुष्प्रेरक कौन होता है? आम बोलचाल की भाषा में अगर बात की जाए तो दुष्प्रेरक वो व्यक्ति होता है जो किसी व्यक्ति को गलत काम करने के लिए, किसी व्यक्ति को अनलॉफुल एक्टिविटी करने के लिए उकसाता है। अगर डेफिनेशन की बात करें तो ये कहता है कि a person who abets the commission of offence is an abettor. अब इसके बारे में ज़रूरी चीज़ें जान लेते हैं Abettor के बारे में। ये ज़रूरी नहीं है कि Abettor भी जो गलत काम हो रहा है, जो क्रिमिनल ऑफेंस हो रहा है, उस काम करने में Abettor भी लिप्त हो। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि जिस, जिस चीज़ के लिए आपने किसी को दुष्प्रेरित किया है वो एक्ट हो ही जाए।
इमेजिन कीजिए आपने किसी को घूस लेने के लिए दुष्प्रेरित किया, आपने किसी को अबेट किया और उसने घूस नहीं ली, आपने घूस ऑफर करके ही वो ऑफेंस, क्रिमिनल ऑफेंस वहां माना जाएगा। और ये भी ज़रूरी नहीं है कि जिसको आप अबेट कर रहे हैं, जिसको आप दुष्प्रेरित कर रहे हैं, वो अपने में सक्षम हो उस क्रिमिनल एक्टिविटी को करने के लिए। कुछ एग्जाम्पल के द्वारा इनको समझते हैं। तो पहले एग्जाम्पल की अगर बात करें तो ए एक पर्सन है जो कि एक चाइल्ड को, एक बच्चे को या एक लुनेटिक को, जो कि सोचने समझने की शक्ति जिसके पास नहीं है, उसको एक क्राइम के लिए अबेट करता है, दुष्प्रेरित करता है। ए यहीं पे जैसे ही उसने उस बच्चे को दुष्प्रेरित किया, ए को गिल्टी माना जाएगा दुष्प्रेरणा के लिए। दूसरा समझते हैं, ए जेड का कत्ल करना चाहता है, ए बी को, जो एक बच्चा है सात साल का, उसको इंस्टिगेट करता है, उकसाता है वो मर्डर करने के लिए, और बी ए की एब्सेंस में, जब ए आसपास मौजूद नहीं है, जेड का मर्डर कर देता है। ए उस मर्डर के लिए लायबल माना जाएगा, ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है and A is liable for the punishment. एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। ए जेड का कत्ल करना चाहता है, ए और बी मिल के ये प्लान बनाते हैं कि वो जेड को जहर दे देंगे। बी प्लान बनाने के बाद सी के पास जाता है और सी को सारा प्लान एक्सप्लेन करता है, लेकिन ए कौन है ये नहीं बताता। सी सारा प्लान जानने के बाद बी को जहर मुहैया कराता है, बी वो जहर ए को देता है, ए वो जहर जेड को देता है और जेड की मृत्यु हो जाती है। सी और ए दोनों ने कभी भी एक दूसरे से मुलाकात नहीं की, दोनों एक दूसरे को जानते नहीं हैं, फिर भी ए और सी दोनों ही इस क्रिमिनल ऑफेंस के लिए लायबल माने जाएंगे। जानते हैं कुछ और एग्जाम्पल से। ए बी को इंस्टिगेट करता है, बी को उकसाता है कि वो किसी के घर में आग लगा दे। बी का दिमाग विकसित नहीं है, बी में सोचने समझने की इतनी ताकत नहीं है। A is guilty of an offence for setting the fire and वो लायबल होगा पनिशमेंट के लिए। Abetment एक क्रिमिनल ऑफेंस है तो ऑफ कोर्स इसमें पनिशमेंट्स भी होंगी। अब जानते हैं कि एक जनरल पब्लिक के लिए Abetment में क्या पनिशमेंट है। अगर मैं इसको आम भाषा में समझाऊं, सपोज कीजिए मैं किसी को किडनैपिंग के लिए उकसाता हूं और वो किडनैपिंग ना करके उसकी कंप्लेंट पुलिस में करता है, तो जो सज़ा किडनैपिंग के लिए निर्धारित की गई है उसकी वन फोर्थ सज़ा या फाइन या दोनों ही मुझे हो सकते हैं। अब बात करते हैं सज़ा जो एक पब्लिक सर्वेंट के लिए दी जाती है Abetment के केस में। ये कहता है कि यदि कोई पब्लिक सर्वेंट जिसकी ड्यूटी है उस कार्य को रोकने की और वही वो कार्य करता है तो उसको आम जनता की तरह सज़ा दी जाएगी, लेकिन वो सज़ा जो मैक्सिमम टर्म डिसाइडेड है, जैसे किडनैपिंग की मैंने बात करी तो किडनैपिंग की आम जनता को सज़ा अगर वन फोर्थ हो सकती है मैक्सिमम, तो एक पब्लिक सर्वेंट को वही सज़ा वन बाय टू यानी हाफ होगी या फाइन होगा या दोनों हो सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। A offers bribe to B which is a public servant, B refuses but A has committed the offence. A ने एक पब्लिक सर्वेंट को घूस दी है और बी ने उसको रिफ्यूज कर दिया है, बट ए ने घूस ऑफर जैसे ही की वो क्राइम कमिट कर चुका है। अगले एग्जाम्पल से समझते हैं। ए ने बी को इंस्टिगेट किया कि वो अदालत में कोई झूठी गवाही या झूठा सबूत पेश करे, बी उसको मन, मना कर देता है। ए जैसे ही ये अबेट करता है कि वो झूठी गवाही दे, वो एक ऑफेंस क्रिएट कर चुका है। तीसरे एग्जाम्पल से समझते हैं। ए जो कि एक पुलिस ऑफिसर है वो रॉबरी की प्लानिंग करता है, जिसका काम है कि वो रॉबरी से बचा है, वो एक रॉबरी की प्लानिंग करता है और यदि रॉबरी नहीं भी होती है तो भी ए को आधी सज़ा जो रॉबरी में दी जाती है उसकी आधी सज़ा या फाइन या दोनों हो सकते हैं। एक छोटा सा जल्दी से रिकैप कर लेते हैं कि आज हमने क्या पढ़ा। आज हमने पढ़ा कि Abetment क्या होती है, Abetment कितने प्रकार की होती है, Abetment by instigation, Abetment by conspiracy, Abetment by aiding, Abettor कौन होता है और Abetment में क्या-क्या पनिशमेंट दी जा सकती है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। दोबारा मिलेंगे फिर ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। स्वस्थ रहें, सशक्त बने। जय हिंद, जय भारत।